जेन दोस्तों आपका में शोन और आप देखे रहें अपने चैनल फेविगान आज कुछ आपको समझाते हैं एक चार्ट के इसाब से कि जो हम कर यूज करते हैं और जो हमारे कपड़ों को पर प्रोडम आती है वह आती किस में दो चीज़ा होती है पूरे विश में या तो वह होगा यह अपना एतिजाब है या होगा शार्य यानि खार तो यह हम पता कैसे करेंगे यह होता है पी-एच. पी-एच के माददम से पता करेंगे यानि परटेशल ओप हाइटोजन हाइटोजन की शक्ती की एक से लेके एक से लेगे और छे तक यह हमारा आयाता है एसे डियानि तिजाविय यह हमारा है ते जाविय है यह तिजाविय आयाता है तिजाविय बेस और इसी तरह यहां आयता है यह हमारा शारी है शार यह बेस है या ये जिसमें खारापन यह यह खटापन यह खारापन दो चीज होती है तो इसमें क्याएं कि 1 से लेके 6 तक जैसे यहां एक पर चलेंगे यानि आसिड की तिजाब की मात्रा बहुत ज़्यादा शक्ति बहुत ज़्यादा होगी जैसे यह से 6 की तरफ चलेंगे वो छिन होती चले जाएगी साथ पे आके नॉर्मल यानी न्यूटल हो जाता जो पीने का पानी होता है समाने पानी उसके पार आठ से लेके चोदा तक है हमारा खार की तरफ आठ से लेके जो यहां से चलेंगे यहां से ज्यादा है इस तरह हमारे एक से लेके छे तक जो आते हैं वो कम हो जाता है लेकिन च्छे से लेके यानि आठ से लेके चोजा तक यहां से शुरू होता है और यहां पर आसा आसा यह चीन होना शुरू हो जाता है तो इसमें आता है क्या है कि हमारे जो एसिड के अंदर इसमें आता हमारा जैसे जो कोई भी एसिड होता है तो इसमें इसको maintain करने के लिए आपस में दोनों को सईinks करने के लिए तो हम इसमें use करते हैं जो पाणी रखा जाता है या use को करने के लिए हम इसमें use करते हम Ashtick Acid Ashtick Acid यह हमारा P.H. को maintain करता है यानि सिर्के का तेजाब जिसको vinegar भी बौलते है तो इसमें हमारे एसिड कों से आयाते है और इसमें आयाता है हाइड़ फ्लॉरिक एसिड हाइड़ फ्लॉरिक एसिड इसमें फॉर्मिक एसिड पॉर्मिक एसिड सल्फियॉरिक एसिड सल्फियॉरिक एसिड जितने भी एसिड होते हैं इसमें हाइड़ कलॉरिक एसिड यह जितने भी होते हैं यह सब आते हैं तो इसमें हमारे आयाता है सोडा, सोडा है, ये सोडा, सोडा बाल्ब कार्बोनेट, कार्बोनेट, कार्बोनेट या नि मीटा सोडा, बेकिंग सोडा बोल से इसको, बेकिंग, सोडा, काश्टिक सोडा बगार सब इसी में आते हैं तो यह है, तो जब हमें इसका पता लगी आएगा तो उसके बाद हमें कोई ज्यादा दिक्कत नहीं होगी, यह बहुत जरूरी होता है, इसको पहचानना है, जब तक आपको नहीं पता होगा, किसी चीज़ का मा बहुत आसान हो जाएंगी, और उसी तरह जब हम वाशिंग, डैकलीन, यानि वाशिंग का, रंगाई का, छपाई का काम शार्ट करते हैं, तो उसके लिए हमें एटीपी प्लांट, एटीपी प्लांट होता है, दोशित पानी को शुद करने का यंद्र, शुद का मतलए यह पीने का, यानि इस तरह किया जाएं कि वो हम प्येच आठ तक लेकर जाएं कि हमारा पर्यावरन के लिए पशु पक्षी, जीव के लिए ज्यादा हानिकारकना हो, तो यह चोटी चोटी चीजें हैं, आपको अपने जीवन में उतारनी पड़ेंगी, और आपको इस काम से ज शुरू कर सकते हो, बाकी यह होता है, कि जब आप चलोगे, सबसे पहले कपड़े की पहचान, और उसके बाद कपड़े का जो नेचर की उसको कौन कौन से क्रेटेगरी आती हैं, वो होना चाहिए, उसके बाद हमें उसका जो सिंबल होते हैं, यानि उसके वाशिंग के, उस आपको एक डेमो दिखा रहा हूं कि अभी जो हमारी फ्रेशरों की जो फ्रेशर जो हमारे भाई, जो हमारे बच्चे, जो हमारे दोस्त अभी जुड़ेंगे, तो उनको डेमो के डेमो प्रैक्टिकल हर एक तरह सिखा जाएगा, बाकी यह चीज़ें, आप वर्ल्ड क्लास क कहीं भी पूरे वर्ल्ड में आपको कहीं नहीं मिलेगी, और मैं कैसे हैंकार वाली बात नहीं है, जो मैं बता रहा हूं, आपको 100% कि आप अपने उपर पहले विश्वास करें, तभी आप इस काम को सीख सकेंगे, तो दोस्तो कपड़े का विश्य यूही निरिन से चलता र कि आपको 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 कि